हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोग को बताएंगे माली जी आपका एकॉंट फेस्बूक लॉकेट में चला जाता है और किस तरह से ओपिन करना है सबसे पहले आपको लॉगिंग अप्रोवनीड ये प्रोग्लम सोल्व करने के लिए आपको मॉइल नंबर और जीमेल एड होना चाहिए उसी मॉइल नंबर पे आपको ओटीपी पराप्त होगा लेकिन आप लोग के पास ओफो नंबर खो जाता है लेकिन खो जाने इक बाद किस तरह से प्रोग्लम सोल्व करना है आप लोग इस वीडियो में एडि तक बने रहे हैं मेरी एक छोटी से रिक्वेस्ट है आप लोग प्रोगिंग अप्रोवालीड किस तरह से प्रोग्लम सोल्व करना होता है आप लोग इस वीडियो में एडि तक बने रहे हैं चलिए मैं स्टाट करता हूं मेरा नामे रुपेश्ट मार आप देख रहे हैं और के हेल्स टू में तो सबसे पहले मैं चलता हूं मॉयल के स्कीन टाएंगे किस तरह से lies कर नहुंत हैं आप लोग को इस वीडियो में पुरी डिटेयल में बताएंगे किस तरह से estás one अप लोग स्गतर स्वेधियो इंड तक बने रहे हैं हैं हेल्लो फ्रेंड मैं मौय स्कीन पर आगया हूं अगर आप लोग को भी। लोगिंघ अप्रवरलीड प्रोग्लम चल रहा है तो आप लोग इस वीडियो में ऐन्ड तक बन रहें सबसे पहले दखेंए यह प्रोग्लम सभी को चलता रहता है कि कैसे प्रोग्लम स्वोड करते हैं आज की इस वीडियो में डेट ऐले बात करें तो सबसे पहले facebook गर भी प्रोग्लमा चलता है उसके लिए आपको न्य गार्व मैच होना चाहिए जैसे आपको पैंप कार्ड पैंप कंड में जो भी नेम इनियन रहता है और अगर अगर आपको मेच करता है तो आप असानी से अपना Facebook account open कर सकते हैं अगर आपको मेच नहीं करता है तो आप open नहीं कर सकते हैं यहीं से वीडियो अप छोड़कर चले जाए अगर आपको name औor data बद time match कर रहा है तो आप फुल वीडियो देखिए आपको भी प्रोग्लम सोल्व कर दिया जाएगा तो आप लोग इस वीडियो में इन तक बन रहे हैं सबसे पहले क्या करना है देखिए सबसे पहले आप लोग को फेस्बुक अपलिकेशन ओपन करना है ओपन करने के बाद जो भी आपको आइडी में आपको आईडी यहां पे लोगिंग कर लेना है अइड़ी पाशवर्ट डाल के लोगिंग कर लेते हैं चलिए यहां पर फेस्फ़ुक अपन करते हैं और आपको इस तरह से इंटरफेश आ जाता है यह प्रोग्लम कैसे आया आप लोगक्स में जरूर बताएगा देखिए तो इसको सबसे पहले स्क्रीप स्क्रीन सोट लेनेके बाद यहां पर आपको कंटिनी उप्ट nt पर क्लिक करते हैं करते ही आपको यहां पर दो से तीन उप्टि पी जा रहा है और gmail पे जा रहा है तो उसके लिए भी आल्रेडी बीडियो बना हुआ है आपको अई बटन पर लिंक मिलेगा वहां से कंपलीट वीडियो बाच किजी अगर आपको यह सिंगल आ रहा है तो कैसे ओपिन किजेगा तो सबसे पहले इसको भी लेने के बाद आपको यहां पर बता दिया जाएगा कि आप कहां कहां फेस्बुक लॉगिंग किये हैं यहां पर नौज के नठावाण मिनट में देख लीजिए मौर्निंग कर तैम में तिसको भी आ screen shot ले लिजेगा स्क्रीन सोट लेने के बाद आपको यहाँ से back हो जाना है back हो जाने के बाद आपको play store के और चलना है यहाँ पे सर्च कीजिएगा Gmail Gmail सर्च करने के बाद जो भी आपको आएगा सबसे पहले Gmail update कर लिजेगा क्योंकि अफडेट करने के बाद आपको वहाँ पे जल्दी सी feedback आपको फेशू के द्वारा मिल जाता है तो चलिए अफडेट कर लेते हैं यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अफडेट हो गया है अफडेट हो जाने के बाद आपको इसको open कर लीजेगा ओपिन करने के बाद यहाँ पे इस तरह से इंटरफेस आता है और सबसे पहले यहाँ पे देखिए इस पे क्लिक करना है इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं घ्रएद कर लिएगा ज़ो आपको फेस्बोक में रहेगा जीघ को सराल एब्सि tap करना तोय और मतलों क्या यहां पर जीमेल डाला है तो पो सबजेक्ट-में क्या जैसे लॉगिंघ अप्रोवल नीड आपका Facebook एकांट लॉकेट में चला गया सीक्रोटी की प्रोग्लम चल रहा है है को गया डिशेवल कर दिया यहां पर आपको जो भी प्रोग्लम रहेगा ओ सब्जेक्ट में आपको लिखने ना है तो चलिए यहां पर आपको प्रोग्लम है लॉगिंग अप् उसके बाद डेटर वर्थ उसके बाद यूर फोटो फोटो कौन सा डालेगा जो आपको Facebook में प्रोफाइल में लगा हुआ था वो आपको फोटो यहां पर करना है उसके बाद यूजर नेम और उसके बाद यहां पर लिखना है हलो फ्रेंड्स उसके बाद यहां पर लिखना है हलो फ्रेंड्स मेरा नाम अच्छाय कुमार है इस तरह क्या आपको लिखना है मतलब जो भी आपको नेम रहेगा वो आपको यहां पर नेम इडिट कर लेना है उसके बाद आपको लिखन यहां है प्लिज अनलोक एकॉن्ट अनलोक माई एकॉण्ट इस तरह क्लिखने के बाद आपको लाश्ट में जाना है सिकर है उसका बाद यहां पर ननद थैनक्यूं सब्सक्राइब के बाद आपको उपरकर चयाइड में एक है गैलरी का ओप्शन आ रहाऊगा तो चलिए इस वर लाइन पर क्लिक करते ही आपको यहां पर देखी आटेच्ट फाइल वाल आइकन दिखरा होगा इस पर क्लिक करनी के बाद आपको जो भी फेस्वुक में स्क्रीन सोट लिए थे वह आपको सिलेक्ट कर लेना है select करने के बाद आपको यहां पर देख सकते हैं पूरी detail में यहां पर select हो गया है select करने के बाद आपको यहां पर देखिए उपर के side में आपको send का option आ रहागा यहां से send आपको चुप चप कर देना है send कर देने के बाद आपको 24 गंटे के बाद चाहे 24 गंटे में information नहीं मिलता है तो आपको 7 days का wait करना पड़ेगा 24 गंटे में नहीं आएगा तो 7 days में आजागा अगर आपको 24 गंटे में कैसे आता है name और date of birth match कर गया धार कट से या पैन कट से तो आपको 24 गंटे में आजागा अगर आपको match नहीं किया तो आपको 7 days का wait करना होगा यह आप लोग धियान रखिएगा 7 days का wait करना होगा और इसके बाद आपको ID open करना है logging करना है तब जाके आपको program सुल बज़ेगा अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करे और चैनल को भी subscribe करे Facebook से related वीडियो देखने के लिए आसा करता हूँ फ्रेंड ये वीडियो आपको समझ माया होगा अगर आप लोग को समझ में नहीं आया तो सुरू से end देखिए क्योंकि यह आपका program चल रहा है अगर आप लोग सही तरीका से rule follow करते हैं तो आपका फेस्बुक से related काफी सरा अपडेट मिलता रहता है तो आप लोग चैनल को subscribe जरूर करें तो आज मैं यहीं तक रहने देता हूँ तब तक लिए thank you all the best बाई बाई